उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एस ने वर्ष 2022, 23, 24 में भर्तियों के लिए लक्ष्य तय कर दिया है। इस साल वह करीब लगभग एएनएम के बारह हज़ार सात सौ तिरालीस पदों पर भर्तियाँ करने वाला है। यूपी में इससे पहले एएनएम के नौ हज़ार दो सौ बारह पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू की गई थी, जिसको पूरा भी कर लिया गया है। अब आयोग यूपी एएनएम बारह हज़ार सात सौ तिरालीस पदों पर भर्ती निकालने वाला है, जिसका विज्ञापन जल्द जारी किया जाएगा। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यूपीएनएम भर्ती 2023 और 24 संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट देने वाले हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम anm permanent vacancy के विषय में आपको जानकारी देंगे कि anm permanent vacancy बारह हज़ार सात सौ तिरालीस भर्ती का नोटिफिकेशन कब तक जारी किया जाएगा और आवेदन प्रक्रिया कब तक शुरू की जाएगी और ये भर्ती पेट के आधार पर शुरू होने वाली है। तो बहुत से छात्र ऐसे हैं जो लगातार यही सवाल कर रहे हैं कि पेट में कितने स्कोर होना चाहिए जिससे वो ऑनलाइन आवेदन कर सकें। तो दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिल सके, क्योंकि आप अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हम इसी तरह लेटेस्ट अपडेट आपके लिए लेकर आते रहेंगे। आपका एक सपोर्ट हमें मोटिवेट करता है। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यूपी एएनएम के जो कुल पद नि-, निकाले जाएंगे वो बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी। अर्थात यूपी ट्रिपल एस सी आयोग की ओर से जो नई वैकेंसी आएगी वो बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए आएगी, क्योंकि आपको तो मालूम होगा कि यूपी में अभी नौ हज़ार दो सौ बारह भर्ती को पूरा किया गया है। अभी भी लगभग बारह हज़ार सात सौ छियालीस पद खाली पड़े हैं। ऐसे में आयोग जल्द ही यूपी एएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। सबसे पहले हम उम्र सीमा की बात करें तो दोस्तों इस वैकेंसी में ऑनलाइन आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की जो उम्र सीमा निर्धारित होगी वो 18 वर्ष से लेकर 40 वर्ष निर्धारित की जाएगी। दोस्तों जो भी छात्र यूपी एएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस भर्ती में ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं उनकी उम्र 18 वर्ष से अधिक और 40 वर्ष से कम होनी चाहिए। अर्थात 18 से लेकर 40 वर्ष के अभ्यर्थी ही इस भर्ती में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा उम्र होगी तो ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएंगे। आइए बात करते हैं यूपी एएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए चयन प्रक्रिया क्या निर्धारित होगी। तो दोस्तों इसमें एएनएम के लिए 100 प्रश्नों की परीक्षा होगी। मतलब दोस्तों इस भर्ती में एएनएम की 100 प्रश्नों की एक लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी और जो समय निर्धारित किया जाएगा वो 2 घंटे निर्धारित किया जाएगा। 2 घंटे इसमें 100 प्रश्नों को हल करने का समय दिया जाएगा और हर गलत जवाब पर एक चौथाई अंक काटे जाएंगे। अर्थात दोस्तों यूपी एनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए जो चयन प्रक्रिया होगी वो आपका लिखित माध्यम होगा, जिसमें सौ प्रश्न आना अनिवार्य है और जिसके लिए सौ प्रश्नों को हल करने का जो समय दिया गया है वो दो घंटे का दिया गया है और इसमें बहुविकल्पी प्रश्न होंगे। हर गलत जवाब पर आपको एक चौथाई अंक काटे जाएंगे, अर्थात इस वैकेंसी में माइनस मार्किंग की भी व्यवस्था लागू की जाएगी। आइए बात करते हैं यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया। तो दोस्तों बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए जो ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू की जाएगी वो लगभग नवंबर से दिसंबर माह में शुरू की जाएगी। नवंबर से दिसंबर माह में यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू की जाएगी। ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया सभी अभ्यर्थियों को आवेदन करने का मौका एक महीने का दिया जाएगा, जिसमें सभी अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन करेंगे। ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया बंद होने के बाद फिर से वेबसाइट ओपन किया जाएगा और लगभग पाँच से छः दिन तक आवेदन पत्र में आपको सुधार करने का मौका दिया जाएगा। तो दोस्तों यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस भर्ती के लिए जो आवेदन प्रक्रिया का निर्धारण होगा वो लगभग नवंबर से दिसंबर माह में होगा। नवंबर से दिसंबर माह में ही इसमें ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू की जाएगी और सभी अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन करने का मौका दिया जाएगा। आइए बात करते हैं दोस्तों यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस भर्ती के लिए कौन कर सकता है आवेदन, आवेदन प्रक्रिया कौन कर सकता है। तो अप्लाई करने वाले कैंडिडेट को इंटरमीडिएट भी होना चाहिए, उसके साथ समकक्ष कोई परीक्षा उत्तीर्ण की है, अर्थात ट्वेल्थ पास होना चाहिए, उसके बाद कोई समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण की हो। इसके अलावा डेढ़ वर्ष या दो वर्ष का एएनएम कोर्स भी होना चाहिए। अगर आ, कोई अभ्यर्थी आवेदन कर रहा है तो उसको इंटर पास होना चाहिए, उसके साथ एएनएम का कोर्स भी होना चाहिए और भारतीय परिचर्या परिषद के नियमों के अनुसार एएनएम का प्रशिक्षण भी उसने पूरा कर लिया हो और UP nursing and midwife counselling Lucknow में रजिस्टर्ड भी हो। अगर इन सभी की योग्यता है तभी वह यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकता है तथा साथ में यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए जो अभ्यर्थी आवेदन करेंगे उनको यूपी पीईटी परीक्षा उत्तीर्ण की हो। आइए बात करते हैं यूपी पीईटी परीक्षा कितने नंबर पर आप अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों हम आपको बता दें यूपी पीईटी परीक्षा जो अभ्यर्थी दिए हैं उनके लिए इस भर्ती में ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंक निर्धारित किए गए हैं वो लगभग 45 से लेकर 50 अंक निर्धारित किए गए हैं। अगर जो जिन अभ्यर्थियों का यूपी पीईटी एग्जाम 45 से लेकर 50 नंबर है वह इस भर्ती में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और अपना आवेदन प्रक्रिया पूर्ण कर सकते हैं।
दोस्तों आइए अब बात करते हैं यूपी एनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस भर्ती के लिए वेतन क्या निर्धारित हो, हो जाएगा। तो महानिदेशक परिवार कल्याण उत्तर प्रदेश लखनऊ में वर्णित के अनुसार इसमें जो वेतन निर्धारित किया जाएगा इस भर्ती के लिए वो इक्कीस हज़ार से लेकर उनहत्तर हज़ार रुपये इसमें निर्धारित किया जाएगा। यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों में जितने भी अभ्यर्थी चयनित होंगे उनका वेतन इक्कीस हज़ार से उनहत्तर हज़ार रुपये तक निर्धारित किया जाएगा और इसी के मुताबिक उनको सैलरी प्रदान की जाएगी। दोस्तों यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए आपका चयन एक लिखित परीक्षा के माध्यम से होगा, इसलिए आप अपनी तैयारी जमकर कीजिए, क्योंकि यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए आपको सौ प्रश्नों की एक लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी और सौ प्रश्नों को आपको करना होगा। जो समय आपका निर्धारित किया जाएगा वो दो घंटे निर्धारित किया जाएगा। दो घंटे के अंदर आपको सौ प्रश्न यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस भर्ती के लिए आपको करना होगा और जैसे ही आप बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए सौ प्रश्न कर लेंगे उसके बाद आपका चयन हो जाएगा। तो दोस्तों यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस भर्ती के लिए माइनस मार्किंग की भी व्यवस्था की की गई है, इसलिए जो भी क्वेश्चन आप अटेंड करें उसको ध्यानपूर्वक करें, क्योंकि इसमें एक चौथाई अंक काट लिया जाएगा। अर्थात यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए माइनस मार्किंग की भी व्यवस्था इसमें लागू की गई है। तो दोस्तों ये थी महत्वपूर्ण जानकारी यूपीएनएम बारह हज़ार सात सौ छियालीस भर्ती के लिए।